नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Chamatkari totke में। दोस्तों, इस चैनल में हम आपको दिखाते हैं बहुत सारी ऐसी जानकारी जो आपके जीवन की परेशानियों का समाधान होती है। अगर आप रोज सुबह उठते ही बोलते हैं ये सात नाम, तो बुरे से बुरा समय भी आपसे दूर चला जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज की हमारी ये जानकारी देखने के लिए हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। और उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्लिक कीजिए बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट मिलते रहेंगे। आप चाहें तो हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि रोज सुबह उठकर कौन से सात नाम बोलने से बुरे से बुरा समय हो जाएगा आपसे दूर। दोस्तों, ग्रंथों में बताए गए सप्त ऋषियों की पूजा करने से कुंडली के दोष दूर हो जाते हैं। काफी लोग ऐसे हैं जो मेहनत तो बहुत करते हैं लेकिन उन्हें धन लाभ नहीं मिल पाता। इसकी वजह कुंडली के दोष भी हो सकते हैं। साथ ही जाने अनजाने में किए गए पाप कर्मों की वजह से भी भगवान की कृपा नहीं मिलती और गरीबी का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं ऐसे ही कुछ उपाय। तो दोस्तों, रोज सुबह उठते ही सात ऋषियों यानी कि सप्त ऋषियों के नाम का जाप करने से सभी परेशानियों से मुक्ति मिल जाती है। आइए जानते हैं ये सप्त ऋषियों के नामों के साथ जुड़ी इनकी खास बातें। सबसे पहले आते हैं ऋषि विश्वामित्र। इन्होंने गायत्री मंत्र लिखा था और ये भगवान श्री राम और लक्ष्मण के गुरु थे। इसके बाद हैं ऋषि वशिष्ठ। राजा दशरथ के चारों पुत्रों के गुरु थे। इनका जन्म ब्रह्मा जी की इच्छा शक्ति से हुआ था। तीसरे हैं ऋषि द्रोणाचार्य। इन्होंने कौरवों और पांडवों को शिक्षा दी थी। चौथे ऋषि हैं ऋषि अगस्त्य। ऋषि अगस्त्य सप्त ऋषियों में से एक हैं। इनका जन्म काशी में हुआ था और इनकी पत्नी लोपामुद्रा थी। पांचवे ऋषि हैं ऋषि भृगु। ऋषि भृगु ने भृगु संहिता की रचना की थी। ये भगवान ब्रह्मा के मस्तिष्क से उत्पन्न हुए थे। छठे ऋषि हैं ऋषि कश्यप। पुराणों के अनुसार कश्यप ऋषि की बारह पत्नियां थीं। इनके नाम से कश्यप गोत्र की उत्पत्ति हुई है। और दोस्तों, ऋषियों के ऋषि सबसे बड़े जिन्हें कहा जाता है महादेव के नाम से। महादेव के बारे में हम सभी जानते हैं, जिन्होंने योग और तपस्या से सारी शक्तियां प्राप्त की हैं। तो दोस्तों, रोज सुबह उठते ही इन सातों ऋषियों के नाम का जप करते हुए भगवान से बुरा समय दूर करने की प्रार्थना करें। निकट भविष्य में शुभ फल मिलेंगे। दोस्तों, ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको बताई कुछ रोचक बातें। अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। देखते रहिए Chamatkari totke. लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।